बच्चों, हमने अपनी आज की कक्षा में जाना कि बहुलक क्या है और विभिन्न श्रेणियों जैसे व्यक्तिगत, खंडित और अखंडित श्रेणी में बहुलक की गणना किस प्रकार की जाती है। हमने खंडित श्रेणी की समूहीकरण विधि के बारे में भी जाना। इस तरह से हमने केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक तीनों की विभिन्न श्रेणियों में गणनाओं के बारे में जान लिया है। अगर बहुलक से संबंधित किसी भी प्रकार की आपकी कोई समस्या हो तो आप हमें इस पते पर भेज सकते हैं। और इसके अंत में आपको कुछ असाइनमेंट क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके आंसर भी आप हमें इस पते पर भेज सकते हैं।
असाइनमेंट क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक एक, निम्न आंकड़ों से बहुलक ज्ञात कीजिए। अंक दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ। छात्रों की संख्या तेरह, पंद्रह, बीस, तैंतीस, पंद्रह, दस। प्रश्न क्रमांक दो, निम्न आंकड़ों से बहुलक ज्ञात कीजिए। आकार शून्य से पंद्रह, पंद्रह से तीस, तीस से पैंतालीस, पैंतालीस से साठ, साठ से पचहत्तर, पचहत्तर से नब्बे। संख्या चार, आठ, पंद्रह, चार, दो, एक।